Hey guys, welcome back to my YouTube channel again. दोस्तों आज के वीडियो में हम जानेंगे कि Depreciation क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, Depreciation को हम मूल्य ह्रास भी कहते हैं और इसको हम ये भी बोल सकते हैं किसी भी वस्तु के मूल्य में कमी होना। तो देखिए दोस्तों, आज के वीडियो में हम Depreciation के बारे में सीखने वाले हैं। Depreciation हमारा किस वस्तु पे लगता है, किस तरह से Depreciation की कैलकुलेशन की जाती है, किस तरह से Depreciation की एंट्री हमारे Tally Erp9 में की जाती है, वो सब हम इस वीडियो में जानने वाले हैं। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो होने वाला है और काफ़ी प्रैक्टिकल भी होने वाला है। एंड तक आपने इस वीडियो में बने रहना है। तो बिना किसी देरी के वीडियो करते हैं स्टार्ट। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि हम यहाँ पर जानने वाले हैं कि Depreciation क्या होता है। तो देखिए दोस्तों, Depreciation का मतलब होता है कि किसी भी व्यापार या किसी भी बिजनेस में जो स्थायी संपत्ति यूज होती है। स्थायी संपत्ति क्या होती है दोस्तों? स्थायी संपत्ति वे संपत्ति होती है जिनको हम लंबे समय तक अपने किसी भी बिजनेस या किसी भी व्यापार में यूज करते हैं, वो सब हमारी स्थायी संपत्ति यानी कि फिक्स एसेट कहलाती है। और दोस्तों जब भी हम कोई स्थायी संपत्ति खरीदते हैं तो एक समय के बाद उसके मूल्य में कमी आ जाती है। तो किसी भी बिजनेस या व्यापार में यूज होने वाली स्थायी संपत्ति के मूल्य में कमी आना या उसके मूल्य में ह्रास होना हमारा Depreciation कहलाता है। तो यहाँ पे दोस्तों आपके बिजनेस में जितने भी स्थायी संपत्ति जैसे जैसे टाइम बीतता जाता है उनके मूल्य में भी कमी आती रहती है। और उस स्थायी संपत्ति का पहले जो मूल्य था और बाद में उसकी स्थायी संपत्ति में कमी आने के बाद जो मूल्य हुआ है, उन दोनों का अंतर ही हमारा Depreciation कहलाता है। मान लो दोस्तों हमने एक Mobile खरीदा दस हज़ार रुपये का और दो महीने बाद हमने उस Mobile को आठ हज़ार में बेच दिया। तो अब दोस्तों जो हमारा दो हज़ार रुपये का Mobile हमारा कम गया है वही हमारा Depreciation कहलाता है, यानी कि उस Mobile के मूल्य में जो ह्रास हुआ है वही हमारा Depreciation कहलाता है। अब दोस्तों जो Depreciation का रेट है वो गवर्नमेंट के द्वारा अलग अलग फिक्स एसेट पर अलग अलग निर्धारित किए गए हैं, यानी कि हम अपनी मर्जी से किसी भी फिक्स एसेट पर कोई भी Depreciation Rate नहीं ला सकते। ये गवर्नमेंट के द्वारा दोस्तों डिसाइड किया जाता है कि किस वस्तु पर आपका कितना परसेंट Depreciation लगेगा, किस वस्तु पर दोस्तों कितना परसेंट Depreciation लगेगा। इसका एक लिंक आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जहां से आप जाके उसको चेक कर सकते हो। I hope दोस्तों आप अच्छे समझ गए होंगे कि Depreciation होता क्या है। चलिए दोस्तों हम इसको एक एग्जांपल के थ्रू समझ लेते हैं। मान लो हमने बिजनेस में यूज करने के लिए एक एसी को खरीदा है और दोस्तों हमने यहाँ पे माना कि वो एसी हमने एक अप्रैल 2020 को खरीदा है, जिसकी कीमत थी हमारी पच्चीस हज़ार रुपया। अब दोस्तों एसी पे जो गवर्नमेंट के द्वारा Depreciation की रेट निर्धारित की गई है वो की गई है हमारी पंद्रह परसेंट। अब दोस्तों Depreciation को हम कब यूज करते हैं? जब हम अपने अकाउंट का फाइनलाइजेशन करते हैं। और जैसे कि आप सभी को पता है कि हमारा जो अकाउंट स्टार्ट होता है वो एक अप्रैल से स्टार्ट होता है और थर्टी फर्स्ट मार्च को ख़त्म होता है।
तो यहाँ पे जब भी हम Depreciation का एंट्री करेंगे वो हम अपने थर्टी फर्स्ट मार्च में करेंगे। तो अब दोस्तों क्योंकि हमने यहाँ पे माना कि जो हमारा एसी का प्राइस था वो पच्चीस हज़ार रुपये था और उस पर जो हमारा Depreciation Rate है वो पंद्रह परसेंट है। अब दोस्तों जब हम इकतीस मार्च को उस एसी के Depreciation की वैल्यू कैलकुलेट करेंगे तो कुछ इस तरह से करेंगे कि जो उसका पच्चीस हज़ार का रेट था, यानी कि जो यहाँ पे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड उसका रेट था, उसका हम पंद्रह परसेंट यहाँ पे निकालेंगे, जो कि आएगा हमारा सैंतीस सौ पचास रुपये, जो कि हमारा Depreciation कहलाएगा। अब जो ये सैंतीस सौ पचास है दोस्तों वो हमारा Depreciation कहलाएगा। अब जो हमारी एसी की नई वैल्यू लागू होगी, जो कि इकतीस मार्च को दोस्तों हमने इस पर Depreciation लगाया सैंतीस सौ पचास रुपये। अब एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से जो एसी की नई वैल्यू होगी वो होगी हमारी पच्चीस हज़ार जो उसकी पहले की वैल्यू थी माइनस जो आपका Depreciation कैलकुलेट हुआ है सैंतीस सौ पचास रुपया, और जब उसकी एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से नई वैल्यू लागू होगी वो होगी हमारी इक्कीस हज़ार दो सौ पचास रुपये। यानी कि दोस्तों जब एक अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को आपकी जो कि एसी की वैल्यू इक्कीस हज़ार दो सौ पचास थी, अब जब आप इकतीस मार्च 2022 को एसी पे Depreciation लगाओगे वो आप इक्कीस हज़ार दो सौ पचास की वैल्यू पे लगाओगे, क्योंकि इसके जो Depreciation लेस करने के बाद नई वैल्यू बने है वो बने हमारे इक्कीस हज़ार दो सौ पचास। I hope दोस्तों आप अच्छे से समझ गए होंगे। अब दोस्तों Depreciation में हमारा एक नियम क्या होता है कि ऐसी फिक्स असेट जिसको आप मोर देन 180 दिन से ज़्यादा यूज कर लेते हो, यानी कि ऐसी संपत्ति जिसको आप 180 दिन से ज़्यादा यूज कर लेते हो तो उस पर आपका फुल Depreciation Rate लगेगा, या फिर उस संपत्ति को आपने 3 अक्टूबर से पहले परचेज किया हुआ है। अब दोस्तों हम यहाँ पे एक एग्जांपल ये ले लेते हैं कि हमने यहाँ पे माना है कि हमने जो एसी परचेज किया है वो हमने 3 अक्टूबर 2020 को परचेज किया है, यानी कि ऐसी स्थायी संपत्ति जो आपने किसी भी साल के 3 अक्टूबर को या उसके बाद परचेज किया है उस पर जो Depreciation Rate सरकार के द्वारा निर्धारित किया गया है वो आपके सरकार द्वारा निर्धारित किए गए Depreciation Rate का आधा होगा। यानी कि ऐसी स्थायी संपत्ति जिसको आपने 180 दिन से कम यूज किया है या फिर उसको 3 अक्टूबर के बाद आपने परचेज किया है तो उस पर जो Depreciation जो कि पहले 15% था वो 15% न लग के अब उस पर जो Depreciation लगेगा वो हमारा सात पॉइंट पाँच परसेंट यानी कि 15% का आधा Depreciation कैलकुलेट होगा, जो कि हमारा होगा अठारह सौ पचहत्तर रुपये। अब दोस्तों जो हम इकतीस मार्च को इसके Depreciation का एंट्री बुक करेंगे वो करेंगे हम अठारह सौ पचहत्तर रुपये, क्योंकि ये जो हमने एसी खरीदा वो खरीदा हमने 3 अक्टूबर 2020 को, और 1 अप्रैल 2021 से जो इसकी नई वैल्यू जो एसी की लागू होगी वो होगी हमारी पच्चीस हज़ार में से अठारह सौ पचहत्तर हम लेस करेंगे तो ये आएगा हमारा तेईस एक सौ पच्चीस, जो कि होगा हमारा नेक्स्ट फाइनेंशियल ईयर के लिए हमारी एसी की वैल्यू होगी। और अगले बार दोस्तों जब हम अगले साल थर्टी फर्स्ट मार्च को उस पर Depreciation लगाएंगे वो हम तेईस एक सौ पच्चीस की वैल्यू पे लगाएंगे। तो ऐसी स्थायी संपत्ति दोस्तों जो आपने 3 अक्टूबर के बाद खरीदी है या फिर जिसका यूज आपने 180 दिन से कम किया है उस पर हमारा हाफ Depreciation Rate कैलकुलेट होगा। और ऐसी स्थायी संपत्ति जिसका यूज आपने 180 दिन से ज़्यादा किया है और या फिर तीन अक्टूबर से पहले खरीदी है उस पर जो Depreciation Rate कैलकुलेट होगा वो आपका फुल अमाउंट पे कैलकुलेट होगा, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा निर्धारित किया गया है। आई होप दोस्तों आप अच्छे समझ गए होंगे कि Depreciation होता क्या है। चलिए अब हम जान लेते हैं कि Depreciation की एंट्री हम अपने Tally Erp9 में किस तरह से करेंगे। तो चलिए उसके लिए चलते हैं हम अपने Tally Erp9 पे। तो यहाँ पे दोस्तों हम अपने Tally Erp9 पे आ गए हैं। जब जैसा कि आप देख सकते हो कि मैंने यहाँ पे कंपनी ऑलरेडी क्रिएट कर ली है ताकि आपको टाइम ज़्यादा वेस्ट ना हो Depreciation के नाम से। अगर मैं इसके बैलेंस शीट में जाऊँ तो यहाँ पे आप देखोगे कोई भी एंट्री हमारे पास यहाँ पे नहीं है, और यहाँ पे प्रॉफिट लॉस में जाऊँ तो यहाँ पे भी आप देखोगे कोई भी एंट्री हमारे पास यहाँ पे नहीं है। अब दोस्तों हम कहेंगे क्या कि क्योंकि हम यहाँ पे Depreciation को सीखने वाले हैं और Depreciation दोस्तों जो लगता है वो हमारा फिक्स असेट पे लगता है। तो इसके लिए हम पहले कुछ फिक्स असेट को परचेज करेंगे, देन उसके बाद हम उस पर एक Depreciation कैलकुलेट करेंगे। अब दोस्तों मैंने यहाँ पे ऑलरेडी कुछ लेजर यहाँ पे क्रिएट कर लिया। जैसे कि अगर मैं आपको दिखाऊं तो यहाँ पे इसके लिए हम जाएंगे अपने अकाउंट इंफॉर्मेशन में, लेजर में और उल्टर में। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों सबसे पहले मैंने एक एसी का लेजर क्रिएट किया। अगर मैं यहाँ पे एंटर करूँ तो एसी का दोस्तों मैंने यहाँ पे क्योंकि एसी को यानी कि एयर कंडीशनर को मैंने यहाँ पे फिक्स असेट माना है, उसको हम यहाँ पे फिक्स असेट लेंगे ग्रुप को और यहाँ पे हम जीएसटी को एप्लीकेबल करेंगे। यहाँ पे दोस्तों जो उसका सही एच एस एन नंबर होगा आपने वो यहाँ पे डालना है। मैंने रेंडमली कुछ भी यहाँ पे डाला हुआ है। देन यहाँ पे आप एंटर करोगे और एंटर में दोस्तों आपको यहाँ पे नेचर ऑफ ट्रांजैक्शन में परचेज टैक्सेबल को लेना है। देन उसके बाद अब नेचर ऑफ गुड्स में दोस्तों आपको कैपिटल गुड्स को सिलेक्ट करना है। देन एंटर करेंगे और यहाँ पे दोस्तों आपकी जो उस वैल्यू पे टैक्स रेट है वो आपने यहाँ पे ले लेनी है। इसी तरह से दोस्तों मैंने यहाँ पे एक Laptop को लेजर क्रिएट किया है। मैं अगर आपको दिखाऊं जिसका ग्रुप भी हमने फिक्स असेट में लिया है क्योंकि हम अभी यहाँ पे फिक्स असेट को परचेज कर रहे हैं और उसके ऊपर हम Depreciation को लगाएंगे। तो अभी देखोगे दोस्तों फिक्स असेट को मैंने यहाँ पे परचेज किया है, जिसके ऊपर भी मैंने जीएसटी को एप्लीकेबल किया है और सेम अपने यहाँ पे परचेज टैक्सेबल लेना है और नीचे में आपको कैपिटल ऑफ गुड्स यहाँ पे सेलेक्ट करना है और जीएसटी रेट आपको वही 18% यहाँ पे रहेगा। इसी के साथ साथ दोस्तों मैंने यहाँ पे क्रेडिटर को दो लेजर बनाया, रियांश इन्फोटेक जो कि हमारा सन्ड्री क्रेडिटर है। इसी की तरह से मैंने यहाँ पे एक सागर फर्नीचर के नाम से एक लेजर बनाया जो कि हमारा सन्ड्री क्रेडिटर में आएगा। इसी तरह से दोस्तों मैंने यहाँ पे एक परचेज का अकाउंट भी बनाया जिसको हम परचेज एंट्री में यूज करेंगे। इसी तरह से मैंने फिक्स असेट पर लगने वाले सी जी एस टी और एच जी एस टी टैक्स के लिए हमने यहाँ पे सी जी एस टी और एच जी एस टी का लेजर बनाया जो कि हमारा ड्यूटी टैक्सेज में आएगा। तो चलिए दोस्तों ऑलरेडी मैंने कुछ लेजर यहाँ पे बना लिया। अब हम यहाँ पे कुछ फिक्स असेट को परचेज करेंगे। तो अभी मैं यहाँ पे मानता हूँ दोस्तों कि मैं जो फिक्स असेट परचेज करने वाला हूँ वो एक अप्रैल में करने वाला हूँ। तो यहाँ पर हम एक अप्रैल में आएंगे दोस्तों और परचेज करने के लिए अगर आपका यहाँ पे कोई और वाउचर ओपन है तो सिंपली आपने कीबोर्ड से एफ नाइन को प्रेस करना है या फिर आप राइट में एफ नाइन से भी सिलेक्ट करके परचेज वाउचर पे आ जाओगे। तो यहाँ पे सप्लाई इनवॉइस नंबर वन मान लेते हैं।
और यहाँ पे दोस्तों क्योंकि हम जो अभी Laptop परचेज करें वो रियांश इन्फोटेक से करें, जो कि हमारा क्रेडिटर है, इसको हम सेलेक्ट करेंगे, एंटर करेंगे। अब दोस्तों अभी जो हम एंट्री करेंगे वो अकाउंटिंग इनवॉइस में करेंगे। अगर यहाँ पे आपका कुछ इस तरह से इन्वेंटरी अकाउंटिंग आपका यहाँ पे आ रहा है तो, तो अकाउंटिंग इनवॉइस करने के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे राइट पे ऑप्शन मिलेगा ओल्ट आई का, सिंपली आपने इसको चूज करना है। तो आपको जो यहाँ पे पार्टिकुलर वो आपको यहाँ पे शो हो जाएगा, यानी कि ये जो एंट्री होगी वो आपकी अकाउंटिंग वाचर में होगी। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे। अब दोस्तों क्योंकि हम यहाँ पे पहले लेने वाले हैं Laptop को, तो हम Laptop को चूज करेंगे। और हमने माना कि दोस्तों जो हमारे Laptop की कीमत है वो है हमारी फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपये। एंटर करेंगे, इस पर हम C G S T S G S T को लगाएंगे क्योंकि हमने जो माना है रियांश इन्फोटेक हमारे सेम स्टेट की कंपनी है। एंटर करेंगे और एस जी एस टी हम इस पर लगाएंगे। अब जैसे कि आप दोस्तों देखोगे कि हमारे जो बिल की टोटल वैल्यू है वो है हमारी तिरपन हज़ार सौ रुपया। लेकिन दोस्तों जो हम Depreciation कैलकुलेट करेंगे वो हम फोर्टी फाइव थाउजेंड के अमाउंट पे कैलकुलेट करेंगे, यानी कि जो आपका Depreciation कैलकुलेट होगा वो होगा आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड के अमाउंट पे, ना कि तिरपन हज़ार सौ के अमाउंट पे। इसमें दोस्तों हम सी जी एस टी और एस जी एस टी के अमाउंट को नहीं लेंगे, क्योंकि अगर आप इस वैल्यू को इसमें ले लेते हो तो आप सी जी एस टी और एस जी एस टी को अपने I T C में क्लेम नहीं कर पाओगे। तो सिंपली जो आपका Depreciation कैलकुलेट होगा वो आपका फोर्टी फाइव थाउजेंड पे होगा, यानी कि टैक्सेबल वैल्यू पे कैलकुलेट होगा। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और कर देंगे एंटर। यहाँ पे दोस्तों मैंने माना कि सागर इलेक्ट्रॉनिक्स से हम यहाँ पे जो है एसी को परचेज करने वाले हैं, तो हम एंटर करेंगे और यहाँ पे दोस्तों हम जो लेंगे वो लेंगे हम अपना एसी को एंटर करेंगे और एसी की कीमत दोस्तों हमने यहाँ पे मान ली है ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और इस पर हम सी जी एस टी और एस जी एस टी को अप्लाई करेंगे जो कि हमारा ऑटो कैलकुलेट होगा यहाँ पे। और यहाँ पे दोस्तों अभी जो हम Depreciation कैलकुलेट करेंगे, अब देखोगे जो हमारे इनवॉइस की टोटल वैल्यू है उनतीस पाँच सौ है, बट हमारा जो Depreciation कैलकुलेट होगा वो हमारा ट्वेंटी फाइव थाउजेंड पे कैलकुलेट होगा। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और कर देंगे एंटर। अब दोस्तों क्योंकि हमने कुछ फिक्स असेट को यहाँ पे परचेज कर लिया है, आपकी बाकी की जितनी भी फिक्स असेट होगी सभी की एंट्री कुछ इस तरह से यहाँ पे आएगी। हम एस्केप जाएंगे और हम यहाँ पे दोस्तों जैसे अपने बैलेंस शीट को ओपन करेंगे और यहाँ पे ओल्ट एफ वन करता हूँ तो आप देखोगे कि फिक्स असेट्स जो कि हमारे पहले नील थी, अभी हमारे पास सेवेंटी थाउजेंड की फिक्स असेट हो गया है, जिसमें हमारा एसी जिसकी वैल्यू है हमारे ट्वेंटी फाइव थाउजेंड। इसी तरह से Laptop हमने परचेज किया था जो कि बिजनेस यूज के लिए है, वो होगा हमारा फोर्टी फाइव थाउजेंड रुपीज़। चलिए दोस्तों अब हम मान लेते हैं कि हमारे यहाँ पे पूरे साल की ये फिक्स दो फिक्स असेट है। अब हम इन पे Depreciation को कैलकुलेट करेंगे। इसके लिए हम एस्केप जाएंगे और अकाउंटिंग वाउचर में जाएंगे और दोस्तों Depreciation की एंट्री करने के लिए हम सिंपली अपने जनरल वाउचर में इसकी एंट्री करेंगे, जिसके लिए हम प्रेस करेंगे एफ सेवन को। अब दोस्तों क्योंकि मैंने जैसे यहाँ पे एग्जांपल में समझाया था कि हमने यहाँ पे एसी का जो है एग्जांपल लिया था, जिसको हमने मानते कि ट्वेंटी फाइव थाउजेंड हमारा एसी था, जिस पे पंद्रह परसेंट हमारा Depreciation Rate है। तो सिंपली दोस्तों हम यहाँ पे इसमें जाएंगे और सबसे पहले तो हम यहाँ पे Depreciation लेजर को चूज करेंगे।
Depreciation का दोस्तों जो कि हमारे लिए खर्चा है, इसका अगर मैं लेजर की बात करूँ तो कंट्रोल एंटर करता हूँ और ये जो इसका ग्रुप आएगा वो आएगा हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस है, यानी कि Depreciation जो है दोस्तों हमारे लिए एक्सपेंसेस है, यानी कि वो हमारी फिक्स एसेट की जो संपत्ति है वो कम हो रही है, जैसे हमारा नुकसान हो रहा है वो हमारे एक्सपेंसेस है और ये हमारा इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में हमने यहाँ पे लिया है। अब दोस्तों क्योंकि हमने जो माना है एसी की वैल्यू जो थी हमारी ट्वेंटी फाइव थाउजेंड थी, तो हम यहाँ पर अगर कैलकुलेटर को ओपन करें और यहाँ पे हम ट्वेंटी फाइव थाउजेंड लेंगे और यहाँ पे दोस्तों क्योंकि हमने माना कि पंद्रह परसेंट उस पर हमारा Depreciation है, तो और यहाँ पे पंद्रह परसेंट दोस्तों हमने यहाँ पे माना है, तो पंद्रह और भाग सौ हम यहाँ पे करेंगे तो आप देखोगे कि जो हमारा Depreciation कैलकुलेट हुआ वो दोस्तों सैंतीस सौ पचास रुपया, जो कि हमने एग्जाम्पल में लिया था कि ये जो Depreciation है वो हमारा दोस्तों पूरे साल का है और इस Depreciation को जो हम कैलकुलेट करेंगे वो इकतीस मार्च में कैलकुलेट करेंगे। तो सबसे पहले तो हम यहाँ पे डेट इकतीस मार्च को लेंगे, जो कि हम क्योंकि साल के एंड में Depreciation को कैलकुलेट करते हैं और अभी क्योंकि जो हमने एसी की वैल्यू मानी वो पच्चीस हज़ार माने, उस पर जो हमारा Depreciation कैलकुलेट हो वो हमारा सैंतीस सौ पचास रुपये, तो हम यहाँ पे सैंतीस सौ पचास Depreciation लेंगे। अब दोस्तों Depreciation को हमने डेबिट क्यों किया, क्योंकि दोस्तों हमने जो यहाँ पर Depreciation को माना कि Depreciation हमारे लिए एक्सपेंसेस है और इसका ग्रुप भी हमने इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में लिया था, तो एक्सपेंसेस जब भी हमारे बढ़ता हुआ हमेशा डेबिट होते हैं, तो यहाँ पे हमारा एक्सपेंसेस बढ़ रहा है। इस तरह से क्रेडिट करेंगे दोस्तों हम किसको, एसी को क्रेडिट करेंगे, क्योंकि दोस्तों एसी हमारा फिक्स असेट है और जब भी हमारे असेट की वैल्यू कम होती है उसको हम क्रेडिट करते हैं, तो एंटर करेंगे। और यहाँ पे आप देखोगे कि जो एसी हमारा पहले पच्चीस हज़ार का था उसमें Depreciation हमारा सैंतीस सौ पचास रुपये कैलकुलेट हुआ है, तो जो कि इक्कीस सौ पचास रुपये आपको यहाँ पे शो होगा। एंटर करेंगे, एंटर कर देंगे। अब यहाँ पे नरेशन में अपने अकॉर्डिंग कुछ भी लिख सकते हो तो कि आपका इस वैल्यू पे यहाँ पे इस साल का, इस फाइनेंशियल ईयर का यहाँ पे Depreciation लगा है। एंटर करेंगे और कर देंगे एंटर। इसी तरह से दोस्तों हम एक Depreciation का एंटर करेंगे जो कि हमारा Laptop था, और हमने यहाँ पे Laptop को माना है दोस्तों कि फोर्टी फाइव थाउजेंड का दोस्तों हमने Laptop परचेज किया था, तो यहाँ पे हम कैलकुलेटर में जाएंगे और यहाँ पे दोस्तों हम फोर्टी फाइव थाउजेंड और जो हमने यहाँ पे एज्यूम किया है कि Laptop पे जो हमारा Depreciation Rate है वो है हमारा फोर्टी परसेंट, यहाँ पे फोर्टी परसेंट को हम लेंगे और फोर्टी परसेंट को जैसे हम कैलकुलेट करेंगे तो फोर्टी परसेंट इसका होगा हमारा एटीन थाउजेंड रुपया। तो यहाँ पे दोस्तों हमारा जो Laptop पे Depreciation लगा वो अठारह हज़ार रुपये लगा है और यहाँ पे हम लेंगे Laptop और यहाँ पे इसको अठारह हज़ार रुपये से हमारा Laptop जो कि पहले फोर्टी फाइव का था वो अब ट्वेंटी सेवन का यहाँ पे हो जाएगा। एंटर करेंगे, एंटर करेंगे और करेंगे एंटर। इस तरह से दोस्तों आपके यहाँ पे Depreciation Entry कंप्लीट हो जाएगी। अगर मैं यहाँ पे अपने एस्केप जाऊँ और अपने बैलेंस शीट में जाऊँ और यहाँ पे मैं ओल्ड एफ वन करता हूँ तो आप देखोगे कि अभी जो पहले हमारे फिक्स एसेट की वैल्यू सेवेंटी थाउजेंड थी, अब Depreciation लगाने के बाद दोस्तों वो वैल्यू हो गया हमारे अड़तालीस हज़ार दो सौ पचास रुपया।
और इसी तरह से दोस्तों अगर मैं अपने Depreciation के लेजर में जाऊँ तो यहाँ पर Depreciation ओपन करूँगा तो आप देखोगे कि मैंने दो Depreciation यहाँ पे लगाया है इकतीस मार्च को, जो कि हमारा एसी पे लगा है सैंतीस सौ पचास रुपये, Laptop पे लगा अठारह हज़ार रुपये, टोटल लगा हमारा इक्कीस हज़ार सात सौ पचास रुपया। तो ओवरऑल दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसमें हमने जाना कि Depreciation होता क्या है। तो जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया कि Depreciation जो लगता है हमारे व्यापार में यूज होने वाली फिक्स असेट पे हमारा Depreciation लगता है, जो कि गवर्नमेंट के द्वारा डिसाइड किया जाता है। और दोस्तों कुछ ऐसी फिक्स असेट भी होता है जिन पे हमारा Depreciation नहीं लगता, जैसे किसी भी कंपनी या व्यापार की गुडविल, उस कंपनी की बिल्डिंग, उस कंपनी के प्लाट, उस कंपनी की हाउस प्रॉपर्टी, यानी कि कुछ ऐसी फिक्स असेट भी होती है जिन पे कोई भी Depreciation नहीं लगता। तो साथ साथ हमने एग्जांपल जाना कि अगर हम किसी भी फिक्स असेट को तीन अक्टूबर से पहले पहले परचेज करते हैं, उस पर जो Depreciation साल के एंड में कैलकुलेट होगा वो हमारा जो गवर्नमेंट के द्वारा उस पर जो Depreciation Rate है वो फुल अमाउंट से होगा। और अगर हम तीन अक्टूबर के बाद किसी फिक्स असेट को परचेज करते हैं तो उस पर जो Depreciation कैलकुलेट होगा वो हमारा उस निर्धारित किए गए Depreciation के रेट से आधे रेट का कैलकुलेट होगा। साथ साथ दोस्तों हमने जाना कि Depreciation के लिए हम किस तरह से अपने फिक्स असेट्स की एंट्री की परचेज की एंट्री करेंगे, और साथ के साथ हमने जाना कि किस तरह से हम Depreciation का लेजर क्रिएट करेंगे, किस तरह से हम जर्नल में Depreciation की एंट्री को करेंगे। ओवरऑल दोस्तों ये था आज का वीडियो। आई होप आपको वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल नोटिफिकेशन को जरूर प्रेस करें। अगर दोस्तों आप यहाँ पे अकाउंटेंट बनना चाहते हो और बेसिक से एडवांस लेवल का अकाउंटिंग का कोर्स सीखना चाहते हो तो इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में आपको Tally accounting का कंप्लीट कोर्स का पार्ट वन और पार्ट टू आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में उनके लिंक मिल जाएंगे, जहां से आप directly basic to advance level का अकाउंटिंग कोर्स सीख सकते हो। तो मिलते हैं नेक्स्ट किसी ऐसी यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए thank you, take care, bye bye.